Hi guys, welcome and welcome back to my channel. मैं हूं Manju और आज मैं आप लोगों के साथ क्रिएट करने वाली हूं ये वाला makeup लुक। तो कैसा लग रहा है आपको, लग रहा है ना अच्छा? तो अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हैं इस लुक को मैंने कैसे क्रिएट किया है तो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिए। वीडियो अगर आपको थोड़ा बहुत भी अच्छा लगे तो मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर सकते हैं। सब्सक्राइब बटन के पास में एक छोटा सा बेल आइकन है, उसको भी हिट कर दीजिए ताकि जब जब मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मैं अपना सीटिंग करने के बाद मैंने अपना primer अप्लाई किया था। primer के लिए मैंने Blue Heaven का primer लिया है और इसके बाद मैं अपनी आईब्रोज़ को फिल कर रही हूँ। इसके लिए मैंने wet n wild का eyebrow kit लिया है, जो सबसे डार्क शेड है, उसको लेकर मैं अपने आईब्रोज़ को फिल कर रही हूँ। यहाँ पे मेरे आईब्रोज़ उतने ज़्यादा ग्रूम नहीं हो रखे हैं तो फ़िलहाल उतनी अच्छी शेप आपको नहीं लगेगी, बट लास्ट में आप देखिएगा कि सब कुछ बहुत अच्छे से मैच कर रहा है। तो अभी conceler लेकर मैंने अपनी जो आईब्रोज़ के एजेस वगैरह वो थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ फैल जाता है, वो मैंने थोड़ा सा ठीक किया है और साथ के साथ मैंने अपने आईलिड को भी प्राइम किया है क्योंकि अभी मैं आई makeup करूँगी और बेस makeup मैं आई makeup के बाद में करूँगी। तो ब्रश लेकर सब कुछ मैं ब्लेंड कर रही हूँ। ये conceler भी ठीक ठाक है, आपको तो ठीक से कवरेज दे देता है। अगेन अफोर्डेबल conceler है। और जितने भी प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप चेक करना ना भूलिए। अभी मैं आई makeup कर रही हूँ और सबसे पहले मैंने क्रीज़ पे कलर अप्लाई किया था, अभी मैं सॉरी ट्रांजिशन कलर अप्लाई किया था, अभी मैं क्रीज़ पे कलर अप्लाई कर रही हूँ। और आईलिड पे मैंने एक शिमरी कलर लिया था, उसको मैंने ब्रश की हेल्प से अप्लाई किया था, तो बट ब्रश की हेल्प से मुझे उतना पिगमेंटेशन नहीं मिला, तो मैं उसको फिंगर की हेल्प से अप्लाई करूँगी। अभी बहुत ही सिंपल सा आई makeup लुक है, बट बहुत अच्छा आपको ये इफेक्ट देता है। आप इसको दिन में क्रिएट कर सकते हैं, आप इसको नाइट में किसी फंक्शन के लिए क्रिएट कर सकते हैं। और मेबलिन के जेल आईलाइनर लेकर मैं अपने एक आईलाइनर ड्रॉ कर रही हूँ और इसको थोड़ा सा विंग की तरह आपको बाहर निकाल लेना, हल्का सा, बहुत ज़्यादा आपको ड्रामेटिक आईलाइनर ऐसा कुछ नहीं चाहिए, बस थोड़ा सा थिन सा आईलाइनर लगाया है, बेसिक आईलाइनर, और उसको हल्का सा मैंने बाहर निकाल लिया है। अभी इसे मैंने ब्लैक शेड लिया है आई शेडो में से और उसको हल्का सा मैंने स्मज कर लिया है। और फेस पे मैं अभी कलर करेक्ट करूँगी क्योंकि आप देख ही सकते हैं कि मेरी अनइवन स्किन है और डार्क सर्कल्स भी हैं। अगर आपका ऐसा कुछ भी नहीं है, आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा फ्लॉलेस है, आपको लगे कि आपका conceler से काम चल जाएगा, तो आपको ये वाला स्टेप को टोटली स्किप कर देना है। और इसको मैं सेट करने के लिए मैंने compact powder लिया है, जो कि purple का compact powder है। और ये मैं इसीलिए सेट कर रही हूँ क्योंकि ये मेरे फाउंडेशन में मिक्स ना हो, तो इसको सेट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और फाउंडेशन लिया है, इसके डिटेल्स भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, मैंने कौन सा शेड वगैरह अप्लाई किया है। अभी ये थोड़ा सा लाइट लग रहा है, बट अप्लाई करने के कुछ देर बाद ही ये मेरी स्किन में एकदम लग रहा था कि मेरे स्किन टोन का ही फाउंडेशन है। तो ब्रश की हेल्प से मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मैं जल्दी कर रही हूँ, बट मैंने बहुत ज़्यादा टाइम लेकर इसको ब्लेंड किया था। मैंने अपने ईयर और नेक पे भी अप्लाई किया था। और अभी मैंने conceler अप्लाई किया है, इसके लिए मैंने मेबलिन का ही concealer लिया है फिटमी का शेड नंबर 25 medium और उसको मैं अप्लाई कर रही हूँ। जहाँ जहाँ मुझे अपने फेस को थोड़ा सा हाईलाइट दिखाना है वहाँ पे मैंने अप्लाई किया है और ब्रश की हेल्प से मैंने इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और ब्रश की हेल्प से मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ अभी। और मैंने Blue Heaven का loose powder लिया है, उससे मैंने इसको सेट कर लिया है। ब्रॉन्ज़ कर रही हूँ फेस को, इसके लिए मैंने sivana का bronzer palette लिया, बहुत ही अच्छा पैलेट है, हाईली रिकमेंड करती हूँ। इसमें आपको दो शिमरी शेड मिलते हैं, लाइक दो आपको हाइलाइटर शेड मिलते हैं और एक ब्रॉन्ज़र मिलता है, जो कि दोनों ही बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड हैं। ब्लश अप्लाई कर रही हूँ। ब्लश के लिए मैंने मार्स का ब्लश लिया है, अगेन बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड और अफोर्डेबल है। इसमें आपको सिक्स शेड मिलेंगे जो कि बहुत अच्छा है। दोनों को मिलाकर मैं अभी हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ। कितना अच्छा सा लुक आने लग गया, आप देख ही रहे हैं कि फेस एकदम ही पूरा चेंज हो गया है। और अभी मेबलिन का जो आईलाइनर मैंने लिया था उसी को ही मैं अपने वाटर लाइन के नीचे भी अप्लाई कर रही हूँ, वाटर लाइन पे भी अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि मुझे इसमें बोल्ड आईज़ चाहिए हैं और न्यूड लिप्स चाहिए हैं। और ब्लैक कलर का मैंने आई शेडो लेकर मैं उसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। वीडियो अगर आपको थोड़ा बहुत भी पसंद आ रहा है तो मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट भी कर सकते हैं। ये लुक आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी बताइए। मस्कारा अप्लाई किया है, मेबलिन की न्यूड न्यूएंस lipstick अप्लाई किया। This is my final look. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया।